हेलो दोस्तों, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। आशा करते हैं आप लोग अच्छे होंगे। चलो दोस्तों, बता रहा हूँ कि एक और भर्ती के बारे में जो कि SSC CHSL का भर्ती जो है आ चुकी है। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं नौ पाँच दो हज़ार तेईस, नौ तारीख से ऑनलाइन होना चालू हो चुका है। लेकिन क्या बताया जाए, एसएससी जीडी का स्कोर कोड आने की वजह से सर्वर स्लो हो गया था, जो कि अप्लाई नहीं हो पा रहा था। आज से ये चलना सही हो गया, आप चाहे तो अप्लाई कर सकते हैं। मैं चलिए इसके बारे में सब कुछ बताऊँगा SSC CHSL के बारे में। पूरा Syllabus भी चेंज हो गया, आपको पता ही होगा, नया Syllabus एसएससी का जारी कर दिया गया है। इसलिए वीडियो में आप बने रहेगा, मैं सब कुछ बताऊंगा आपको स्टेप बाय स्टेप। सबसे पहले बात करते हैं इस भर्ती का, तो आपको बता दें कि 9 तारीख से भर्ती आई है, जो कि अप्लाई होना चालू हो चुका है, जो कि लास्ट डेट है आठ छः दो हज़ार तेईस। आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं आठ छः दो हज़ार तेईस लास्ट डेट है। और बात करते हैं इसमें बात करते हैं इसमें करप्शन का, मतलब अगर आप गलत कर देते हैं कुछ तो फॉर्म सही करवाने के लिए उसका डेट आपका रखा गया है चौबीस चौदह छः दो हज़ार तेईस रखा गया है, जो कि पंद्रह तक है, एक दिन तक रहता है। और आगे बात करते हैं इस भर्ती के पोस्ट के बारे में, तो इसमें आप बता दें कि इसमें तीन पोस्ट हैं। आपको सबसे पहले पे स्केल के बारे में बता देते हैं हम हम तो लोअर डिवीजन क्लर्क एलडीसी के जो यहाँ पे आप बात करते हैं पे लेवल का, तो इसमें पे लेवल टू मिलेगा आपका, जो कि सैलरी आपकी रहेगी नौ उन्नीस हज़ार नौ सौ से लगाई तिरसठ हज़ार दो सौ तक बढ़ के जाएगी। और बात करते हैं डाटा एंट्री ऑपरेटर की, तो आप डाटा एंट्री ऑपरेटर की इसकी बात कर लेते हैं डीओ का, इसमें लेवल फोर का सैलरी लगता है, जो कि पच्चीस हज़ार पाँच सौ होगा, जो कि आगे जाके इक्यासी हज़ार तक रहेगी। जो कि और आगे बात करते हैं यहाँ पे data entry operator grade A की, तो यहाँ पे बात कर लेते हैं पे लेवल का, तो यहाँ पे पच्चीस हज़ार आपकी शुरू में सैलरी, जो कि लास्ट इक्यासी हज़ार सौ रुपये चल जाएगा। फ्रेंड वीडियो में बने रहेगा, मैं सब कुछ बताऊंगा अपने माध्यम से, आप बस बने रहिएगा। बात करते हैं वैकेंसी का, तो इसमें टोटल आपको सोलह सौ पोस्ट देखने को मिल जाते हैं, जो कि बड़ी भर्ती SSC CHSL की देखा जाए तो अच्छी भर्ती है। आगे बने रहिएगा वीडियो में, मैं बताऊंगा कि इसमें Syllabus भी आपका बहुत चेंजिंग हो गया, बहुत देखा जाए तो। बात करते हैं यहाँ पे आप देख पा रहे हैं, मैंने बताया तीन पोस्ट है, यहाँ पे देख पा रहे हैं data entry operator grade A का है और लोअर डिवीजन क्लर्क का है जो कि एलडीसी का है, असिस्टेंट जेएसए का है, और यहाँ पे देख पा रहे हैं जो कि लिखा गया बेंचमार्क है ये सब, तो इससे कोई आपका मतलब नहीं है। और आगे बात कर लेते हैं इसमें, तो फॉर्म भरने के लिए तो आप देख पा रहे हैं क्या क्या रहना चाहिए, किस अरे कहाँ कहाँ के लोग भर सकते हैं, नेशनल सिटीजन रहना चाहिए यहाँ पे, इंडिया नेपाल भूटान जो भी हो। और आगे चलते एज लिमिट की बात कर लेते हैं, तो आपका आपका एज जो है एक आठ दो हज़ार तेईस से काउंट होगा, जो कि आपकी एज इसमें देखा जाए तो आपका अट्ठारह से सत्ताईस साल तक एज आपका मांगा है। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं अठारह से सत्ताईस साल तक मांगा है, जो कि काफ़ी अच्छा एज है। बात करते हैं छूट की, तो एस सी एस टी का पाँच साल का छूट आपको देखने को मिल जाएगा, जो कि ओबीसी को तीन साल की छूट देखने को मिल जाएगा। और आगे देख पा रहे हैं जो ई एक्स सर्विस मैन है उनके लिए भी है, और पी डब्ल्यू डी है एस सी एस टी के तो पंद्रह साल का है, पी डब्ल्यू बी डी के ओ बी सी है तेरह साल का है, पी डब्ल्यू बी डी का अनरिजर्व में आते हैं तो दस साल का है। आप यहाँ पे देख पा रहे हैं। और आगे चलते हैं, इसमें आगे बात कर लेते हैं इस भर्ती के बारे में। अगर आपको कोई भी डाउट हो इस भर्ती का तो आप मुझे कमेंट करिए, मैं वेरीफाई इन्फॉर्मेशन देता हूँ, आपको तुरंत मैं रिप्लाई करूँगा फ्रेंड, अपने माध्यम से, चैनल के माध्यम से। आप हमें सोशल ऐप पे भी मैसेज कर सकते हैं। और आगे चलते हैं, इस भर्ती के बारे में बात कर लेते हैं। आप notification देख रहे हैं यहाँ पे, आपको बता दें कि अगर भर्ती में अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो यहाँ पे देख पा रहे हैं, अगर डाटा एंट्री ऑपरेटर में डीओ में डीओ में करना चाहते हैं तो इसमें आपको देखा लिखा है कि ट्वेल्थ पास आप रहना चाहिए। उसके बाद आपके पास मैथमेटिक्स रहना चाहिए और मैथमेटिक्स सब्जेक्ट से रहना चाहिए, साइंस रहना चाहिए। और उसके बाद एलडीसी में, एलडीसी वाले में बताया जाए, असिस्टेंट वाले में, इनमें तो आपका बस ट्वेल्थ रहना चाहिए। ट्वेल्थ रहेगा तो आप अप्लाई कर सकते हैं आराम से, कोई दिक्कत नहीं है। अप्लाई करने के लिए आप ऑफिशियल साइट एसएससी पे आप जाके अप्लाई कर सकते हैं, S S C dot N I C पे। और आगे चलते हैं, इसमें एप्लीकेशन फ़ीस की बात कर लेते हैं तो आपका सौ रुपया शुल्क है जनरल ओबीसी का। S C S T female की बात करते हैं तो इसमें कोई शुल्क नहीं है, आप आप भर सकते हैं आसानी से। और आगे चलते हैं, हम इसमें बात कर लेते हैं, आगे इसमें बात करते हैं आपको तो बता देते हैं इसमें कि आपका जो एग्ज़ाम होगा वो कि वो भी यहाँ पे नोटिस में जारी हो गया है। और बता सकते हैं यहाँ पे कि देख पा रहे हैं यहाँ पे जो कि एग्जामिनेशन सेंटर है, आप एग्ज़ाम कहाँ कहाँ डालना चाहते हैं यहाँ देख पा रहे हैं डिस्प्ले पे, आप यहाँ डाल सकते हैं एग्जामिनेशन। और उसके बाद हम आगे बता देते हैं इसमें आपका टीयर टू एग्ज़ाम होगा, मतलब एक एग्ज़ाम दो टीयर का होगा, जैसे सिंगल डबल। तो इसमें आप टीयर वन के एग्ज़ाम के बारे में आपको बता देता हूँ। तो देखिए टीयर सब टीयर वन एग्ज़ाम के बारे में तो इसमें बता दें आपको बेसिक इंग्लिश से आपका क्वेश्चन रहेगा पच्चीस नंबर का, जो कि एक क्वेश्चन दो नंबर का रहेगा, जो कि हुआ पचास नंबर। जनरल रीजनिंग से आपका पच्चीस क्वेश्चन रहेगा, जो कि मिलकर हुआ पचास नंबर। और उसके बाद मैथ से रहेगा अंकगणित जो आता है उसमें पच्चीस क्वेश्चन रहेगा, जो कि पचास नंबर हुआ। और जीके से आपका पच्चीस नंबर का रहा तो वो भी पचास नंबर दो नंबर के हिसाब से हुआ। माइनस मार्किंग की बात कर लेते हैं, यहाँ पे देख पा रहे zero point five zero minus marking, यानी दो गलत करते हैं तो एक नंबर कट जाता है आपका। समय की बात कर लेते हैं, साठ मिनट का एक घंटे का आपका समय है, एक घंटे में आपको करना होगा। और बात करते हैं इसमें, देखिए अब सबसे बड़ी बात है इसमें, देखिए बताया ना मैंने कि एग्ज़ाम SSC CHSL ने अपना चेंज कर दिया है। तो देखिए टीयर टू का जो एग्ज़ाम है ना, इसके बारे में एक अच्छी से मैं वीडियो बना के आपको बनाऊंगा, कहाँ से तैयारी करना है, कैसे क्या करना है, सब कुछ। आप टीयर वन फर्स्ट पे आप ध्यान दीजिए, आप क्वालिफाई कीजिए, जल्दी से आप भर्ती होइए। उसके बाद मैं आपको इससे पहले मैं वीडियो बता बना दूंगा और बता दूंगा आपको। और बात कर लेते हैं इसमें इस भर्ती के बारे में, अगर आपको और कोई भी जानकारी चाहिए दोस्त तो आप आप अभी हमें रिप्लाई या कमेंट कर सकते हैं, मैं तुरंत जवाब दूंगा। आप देख पा रहे हैं यहाँ पे SSC CHSL की जो भर्ती है, ये चाहे तो आप आज से भी भर सकते हैं, जब चाहे तब भर सकते हैं, लेकिन जल्दी भर दीजिए क्योंकि एसएससी का सर्वर बहुत स्लो होता है। आप लोग जान पा रहे हैं, अभी स्कोर कोड आया था तो सर्वर चल, चल नहीं रहा था। और इसमें टीयर वन की एग्ज़ाम की बात कर लेते हैं तो बता दें अगस्त 2023 में एग्ज़ाम देखने को मिल जाएगा, इसी अगस्त में, ध्यान सुनिएगा। और टीयर टू का एग्ज़ाम अभी नोटिफाई होगा, तो इसलिए आप टीयर फर्स्ट पे आप ध्यान दें, मैंने बता दिया। फ्रेंड धन्यवाद, जय हिंद। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, मैं डेली इन्फॉर्मेशन देता हूँ।